अगस्त माह 2023 के अंतिम तीन दिन मकर राशि के लोगों के लिए कैसे होने वाले हैं। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 29, 30 और 31 अगस्त के मकर राशिफल के बारे में। इन तीन दिनों में आपके लिए किस तरह के परिवर्तन आपको देखने को मिलेंगे, ये तीन दिन आपके जीवन में किस तरह के बदलाव लेकर आएंगे, क्या योग बनने वाले हैं, क्या शुभ तिथि होंगी, क्या शुभ समय रहेगा इन तीन दिनों में, किस तरह के लाभ आपको मिलेंगे या आपको रखनी होगी सावधानी। तो सारी जानकारी मिलेगी इस वीडियो में, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ, क्योंकि यहाँ आपको अपनी राशि से जुड़ी हर एक जानकारी मिलती है समय पर या समय से पहले। तो इन तीन दिनों के तिथि नक्षत्र की पहले बात कर लेते हैं। ये जो 29 अगस्त का दिन है, मंगलवार का दिन है और शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि रहेगी। अब यहाँ श्रवण नक्षत्र रहेगा इस दिन, जो कि रात्रि तक रहेगा। सौभाग्य योग के साथ दिन की शुरुआत होगी। उसके बाद सुबह को छह बजे बन जाएगा शोभन नाम का योग, जिसके स्वामी होते हैं बृहस्पति। चंद्रमा मकर राशि में विराजमान, यानी आपकी लगन में चंद्रमा विराजमान है। सूर्य सिंह राशि मघा नक्षत्र में है और इस दिन रवि योग भी बनेगा, साथ में मां लक्ष्मी का साथ भी होगा। 30 अगस्त बुधवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि सुबह 11 बजे तक है, क्योंकि 11 बजे से लग जाएगी पूर्णिमा। सावन माह की पूर्णिमा है, जिसको रक्षाबंधन का पर्व मनाया जाता है। तो रक्षाबंधन का पर्व 30 अगस्त से शुरू होगा और 31 अगस्त तक चलेगा। घनिष्ठ नक्षत्र है, अतिगण नाम का योग बनेगा और चंद्रमा मकर राशि से निकलकर हो जाएंगे कुंभ राशि में, यानी चंद्रमा आ जाएंगे आपके द्वितीय भाव में। आपके राशि के स्वामी, धन के स्वामी शनि के साथ चंद्र की युति हो जाएगी। सूर्य सिंह राशि मघा नक्षत्र में विराजमान होंगे और यहां भी रवि योग बनने वाला है। इसके बाद आ जाते हैं हम 31 अगस्त पर। 31 अगस्त पूर्णिमा तिथि सुबह सात बजकर पांच मिनट तक, उसके बाद प्रतिपदा तिथि है। शतभिषा नक्षत्र है, सुकर्मा नाम का योग बनेगा शाम तक, उसके बाद धृति नाम का योग बनेगा। चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में कुंभ राशि में शनि के साथ और सूर्य सिंह राशि में। लेकिन इस दिन शनि सिंह राशि में जो सूर्य हैं उसके नक्षत्र का परिवर्तन है। सुबह को नौ बजकर चवालीस मिनट पर मघा नक्षत्र से पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र में सूर्य प्रवेश कर जाएंगे। ये जो परिवर्तन होगा ये काफी महत्वपूर्ण होगा। तो ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इसी के आधार पर चलिए जानते हैं। सबसे पहले बात करेंगे 29 अगस्त के बारे में कि 29 अगस्त का दिन आपको क्या देने वाला है। तो जैसा कि ग्रहों की स्थिति है, ये चंद्रमा तो इस दिन आपके लगन में होंगे, लेकिन दिन बड़ा आलीशान दिखाई दे रहा है आपके लिए। फिर वो आपके जीवन के कई क्षेत्रों के लिए तो बहुत शुभ होने वाला है। सबसे पहले मैं स्वास्थ्य की बात करूं, स्वास्थ्य आपका बड़ा अच्छा रहेगा, आप काफ़ी एनर्जेटिक होंगे। आपको अगर स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां थीं तो राहत देखने को मिलेगी। आपका जो एक व्यवहार होता है ना मकर राशि के लोगों का, दानशीलता का, दान देते हैं लेकिन किसी को बताते नहीं कि आपने किसी को क्या दिया है। ये आपके लिए एक छुपे हुए आशीर्वाद की तरह सिद्ध होगा और आपको ऐसी चीज़ों से बचाएगा, शक हो गया, लालच हो गया, आसक्ति हो गई, ऐसी चीज़ों से आपको बचा कर रखेगा। आपके पास पैसा पर्याप्त मात्रा में है, साथ ही मन में संतुष्टि भी है, शांति का भाव भी है। आपकी घरेलू जिंदगी सुकून भरी रहेगी, खुशनुमा रहेगी और आपके अंदर एक रोमांटिक छाप आप अपने साथी पर, अपने प्रेमी पर आप छोड़ने वाले हैं। आप गजब का आकर्षण आप में देखने को मिलेगा। आपके कार्यक्षेत्र की बात की जाए तो धन संपत्ति के मामले में बहुत अच्छा दिन है, धन आने के संकेत हैं, व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए बहुत अच्छा दिन है। इस दिन आप अपने प्रतिद्वंदियों को पछाड़ पाएंगे, भरपूर रचनात्मक रहेंगे, एक अंदर उत्साह होगा कुछ करने का जो आपको फायदेमंद दिन की तरफ लेकर जाएगा। आपका जीवन साथी आपके साथ मिलकर बहुत अच्छी यादों को सजोएगा, बहुत अच्छी यादें आपके लिए रहने वाली हैं। तो काफ़ी अच्छा दिन है। अब 30 अगस्त की बात करते हैं। 30 अगस्त चंद्रमा राशि बदलकर द्वितीय भाव में, द्वितीय भाव के स्वामी आपके जो शनि हैं और राशि स्वामी भी हैं, उनके साथ चंद्र की युति हो गई है द्वितीय भाव में। यहाँ वाणी आपकी थोड़ी प्रभावित हो जरूर होती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन आपके लिए दिन बड़ा उत्तम रहने वाला है। धन के मामले में अच्छा है और खर्चे का योग तो है ही। देखिए रक्षाबंधन का पर्व है, अच्छा ये पूर्णिमा तिथि है तो दिन की जो शुरुआत है माँ लक्ष्मी की आराधना के साथ करें। मांगलिक अवसर आपको मिलेंगे अपने जीवन में, जो आपको किसी से भी बात करने में संकोच को गायब कर देंगे, यानी कि आप संकोच ही नहीं रहेंगे, काफ़ी हल्का महसूस करेंगे, अपनी बातों को दिल के बाहर निकाल सकते हैं। बुरे अनुभव हैं, अच्छे अनुभव हैं, उनको साझा कर सकते हैं, खुश रहेंगे आप। शाम का समय बहुत अच्छा रहेगा। शाम को चार से और छः का बीच का जो समय है बहुत भाग्यशाली दिखाई दे रहा है। सफ़ेद रंग पहनने से बस आपको बचना होगा दोनों ही दिनों में, उनतीस और तीस अगस्त को सफ़ेद रंग पहनने से बचें, बाकी आप कोई कोई सा भी रंग पहन सकते हैं जो आपके लिए अच्छा रहेगा, बेनिफिट देने वाला रहेगा। इसके अलावा इस दिन जो द्वितीय भाव के चंद्रमा हैं शनि के साथ मिलकर, क्योंकि वो धन भाव के स्वामी हैं, तो धन आपको बड़ा प्राप्त होने वाला है। धन की प्राप्ति होगी और मन बड़ा प्रसन्न रहेगा, परिवार के साथ भी अच्छा आपका समय बीतने वाला है, बड़ा बिजी सा दिन आपके लिए रहेगा। इस दिन आप अपनी हर एक जिम्मेदारी को बखूबी निभाएंगे, परिवार में आपकी साख बढ़ेगी और साथ ही आप अगर देखें तो आपने मेहनत की है और उस मेहनत से सब कुछ आपके हक में होगा, आपके हाथ में होगा, उसका भी आपके लिए काफ़ी लोगों का सपोर्ट मिलने वाला है।
वाणी प्रभावित ऐसे हो सकती है, किसी के साथ हो सकता है कहा सुनी हो जाए, तो आप चाहें तो उस कहा सुनी को टाल भी सकते हैं, खुद पर थोड़ा सा नियंत्रण करके। थोड़ा सा तो ध्यान आपको यहाँ रखना पड़ेगा। अब आ जाते हैं इस महीने के अंतिम दिन 31 अगस्त के दिन। चंद्रमा द्वितीय भाव में ही विराजमान है, सूर्य के नक्षत्र का परिवर्तन है। चंद्र की सुबह पूर्णिमा तिथि सात बजकर पाँच मिनट तक रहेगी। रक्षाबंधन का पर्व इस दिन भी मनाया जाएगा, लेकिन मुहूर्त सुबह तक ही होगा, सात बजे तक ही। दो दिन रक्षाबंधन है। ये दिन आप पूरी मीटिंग में घिरे रह सकते हैं, काफ़ी व्यस्तता भरा दिन रहेगा। मीटिंग वगैरह हो सकती हैं क्योंकि महीने का अंतिम दिन भी है। अपनी जिम्मेदारियों को आप अच्छे से निभाएंगे, अपने बॉस अपने साथियों पर अच्छी छाप छोड़ेंगे और अगर आप देख रहे हैं कि आपने काम अच्छे से किया तो उसका बेनिफिट भी आपको मिलेगा। आज कुछ धर्म कर्म के कामों से भी जुड़ेंगे। आपकी आर्थिक स्थिति हो गई, आपकी सामाजिक हैसियत हो गई, उनका इस्तेमाल करेंगे आज आप कामों में और इससे आप कुछ और लोगों का भला भी कर पाएंगे। आपको लगेगा कि जो आप आज कर रहे हैं वो एक ना एक दिन आपको लाभ देंगे, कुछ ऐसे काम भी करने वाले हैं। इससे आपको एक खास तरह की संतुष्टि मिलेगी। कुछ ऐसे संपर्क भी बनाएंगे जिसके चलते भविष्य में आपको अच्छे फायदे होते हैं। देखिए, संपर्क हमेशा अपने बढ़ाकर चलिए, संपर्कों को बनाकर चलिए, क्योंकि जब आप सम, आपके संपर्क बनते हैं, आप ज़्यादा लोगों से मिलते हैं, ज़्यादा लोगों से जान पहचान होती है, तो कहीं ना कहीं वो आपके चीज़ें जो हैं आपको कुछ अनुभव प्राप्त करने में मदद करती हैं, कुछ आगे बढ़ने में आपकी रुकावटों को दूर करने का काम करती हैं। इसलिए संपर्कों को जितना हो सके बढ़ाइए। बाकी प्रेम जीवन के मामले में ठीक ठाक है, दाम्पत्य जीवन अच्छा है, घर परिवार के लोगों के साथ अच्छा वक्त बीतेगा। और अगर स्टूडेंट्स की बात करें तो स्टूडेंट्स के लिए तीनों दिन मैं कहूँगी अच्छे होने वाले हैं। काफ़ी बिजी तो रहेंगे लेकिन अच्छे होने वाले हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।